Hello everyone, C language के slayvers के according हम लोग अपने 12 topics कुप्लीट कर चुके हैं, अब हम लोग अपना 13th topic देखेंगे, that is recursion, okay, तो recursion है हमारा 13th topic, अगर आपने मेरा slayvers के वीडियो नहीं देखा है, तो एक बार प्लीज slayvers का वीडियो देख ले ना, C language के slayvers के वीडियो के अंदर मैंने आपक आपको पता लग जाएगी तो से वीडियो के अकॉर्डिंग में आपको बता रहा हूँ या यू के उसे स्लेबस के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ 12 topics हमारे completed है 13th topic में start कर रहा हूँ that is recursion एक road map मिल जाएगा आपको क्यों से टॉपिक में कब कराऊंगा सी लेंग्वेज के अंदर एक प्रॉपर पिच्चर बच जाएगी तो उस वीडियो को देख लेना है पास लिबस वाले वीडियो को ठीक है तो लो start करते हैं भी recursion देखो क्या है recursion सबको वैसे थोड़ा आइडिया तो हो गई self calling function is known as recursion that is inside definition of function same function is for self calling function का मतलब क्या है एक function की definition में हमने उसी function को ही call कर दिया जैसे for example जैसे यह function f है तो यह इसकी definition है पूरी है इस पार्ट को हम लो क्या कहते थे definition of the function f तो अब देखो कुछ lines चलाई हमने और उसके बाद मैंने यह देखो इस function को मैंने यहां पर call कर दिया तो same function देखो f को मैंने call कर दिया f की definition में इसी जिदको हम लोग recursion कहते हैं तो जैसी मैं function को call करूंगा तो control हमारा वही बात f function पर transfer हो जाएगा फिर से सब चलने लग जाएगा and so on तो recursion means what self calling function that means अगर किसी function की definition में हमने उसी function को call कर दिया that is known as recursion तो यह हुआ जी programming की definition मतला जब अगर हम programming की बात करें सी लेंग्विज एक programming language है तो अगर हम simply बात करूं तो programming languages की terms में अगर मैं बात करूं तो यह है basic meaning recursion का इतना क्लियर हुआ ठीक है next slide पर आते हैं देखो informally we can say अगर मैं conceptually बात तो कह सकता हूं कि repeatedly doing same thing again and again is known as recursion एक ही काम को आप बार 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 करते चला जाओ उसको हम लोग recursion कहते हैं ठीक है आप Wikipedia पे देखना है recursion डालके देखना Wikipedia का जो link आएगा उसमें आप देखना image बनी हुए आईगी तो एक girl खड़ी है ठीक है उसके हाथ में एक box है तो उस box क अदर भी देखो फिर वही बात same to same girl खड़ी है और उसके हाथ में यही same box है and so on ऐसे से बार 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 इमिज में यही सब नदर आ रहा है so much got अ है और उसके पास एक box पर इक girl है फिर एक box है फिर एक box एप और एक गोल है और फिर एक box है to have a एक काम को बार-बार करते हैं, जो किसे जिए यह समय हों नो यह एक ग्रल बना ही आपने या सीए एक आदमी है रुसके पस वह है, लुद अद मुतलक किते हां जो सकक्रशिक अब प्रोग्रामिंग में हमने क्या काता है, function calling itself, होई तो बात हुई, एक काम को बार-बार तो करता जा रहो, यह देखो भई, हैना f function को आपने f की definition में call कर रहा है, तो फिर वही बात है, control f पे आजाएगा, फिर f पे, यह समझ पार है ना भी देखो, f की definition थी, आपने एक ब control वापस यहाँ पे, f पे आजाएगा, फिर कुछ लाइन साइक, फिर वापस control f पे आजाएगा, and so on, चलता ही रहा जाएगा, तो एक ही काम को बार-बार-बार करते चले जा रहे हो, that is known as recursion, आपको लग रहा होगा, शायद अभी, क्योंकि मैं बिल्कुल intuitive style से पढ़ा रहा कि एक ही काम को बार-बार करते रहो, that is known as recursion, ठेक है, रफली समय में आगा, प्रोग्रामिंग के भाशा में, एक ही function अगर खुद को बार-बार quality करते चले जा रहे हो, that is known as recursion, self-calling function is recursion, इतना हुआ clear, ठीक है जी, आप देखो, आप थोड़ा सा और, थोड़ा सा और dive deep करे होगे, लेकिन एक ही दम, अगर इकठा मैं सब कुछ बोल दूगा, तो फिर चीजी आपको समझ नहींगी, फिर शायद खिटड़ी भी बन सकती है, तो बिल्कुल नाइव वे से, बिल्कुल सिंपल वे से, बिल्कुल इन फॉर्मली, मैं आपको चीजी है crystal clear करते चला जाओं है, कि factorial का program बनाना, तो recursion की बाशन में मैं सोचूंगा कैसे, है न, कोई भी, Fiboni की series का program बनाना, तो recursion की बाशन में कैसे सोचेंगे, and so on, ठीक है, तो मैं आपको सोचने का तरीका समझाओंगा, एक बार वो आपको समझ में आ गया, सोचना आ गया, तो फिर समझ लो पर recursion म दो बार मैंने recursion समझा दी, अब देखो, तीसरी बार एक और, आप सोचना ओर डाइविन डीप करोगा, tell programming के भाशन में बताई, फिर मैंने आपको conceptually clear किया, आप देखो, ओर डाइविन डीप करेंगे, अब मैं क्या बोलूँगा, ये बड़ी important line है, solving bigger problem using smaller problem is known as recursion, एक बड बड़ी beautiful point है, बड़ी beautiful point है, जितने star बनाना है, इतने star बनाओ, पर appreciate करो, इतना beautiful concept है, जब मैं आपको dive in deep करके समझाओंगा, तो बोत मजाएगा, अब इसे समझो, कि कोई बड़ी problem है, उसको solve करने के लिए हम लोग छोटी problems की help ले रहे है, that is known as recursion, ठीक है, अच्छा तो, और आगे पढ़ो, we know solution of smaller problem, and we use this solution to solve the bigger problem, यह भी बड़ा अच्छा point है, तो मतलब हमारे को छोटी problem को आता solution पता है, लेकिन और उसी छोटी problem की solution से, बड़ी problem को solve करने के कोशिश कर रहे है, जैसे suppose करो, आपको zero का factorial पता है, वन होता है, तो इसी concept से, आप 50 का factorial भी निकाल सक सकते हो, पांच का factorial निकाल सकते हो, एक 1000 का factorial निकाल सकते हो, and so on, देखो कितना beautiful बात है, चोटी problem का solution पता है, चोटी problem का solution से, आप बड़ी problem का solution निकालने कोशिश करते हो, that is known as regression, और इंडिरेक्टरी में ऐसे भी कह सकता हूँ, सारा कुछ गुमाफिरा करके, एक हमारे पास हमारे को रूपना होता है, तो उसी, और you can say base condition, जैसे देखो, factorial का example लेता हो, तो थोड़ा आपको समझ जाएगा, अभी आपको लएगा कि सारा कुछ हवा में और तजला जा रहा है, तो मैं factorial का example लेता हूँ, चोटी problem आपको पता है, यह पता है, अब इस concept का use करके, मैं निकाल करके दिखा जबता हूँ, पांच का निकाल के दिखा जबता हूँ, दस का निकाल के दिखा जबता हूँ, जिसमी number का factor, मैं वो निकाल करके दिखा दूँगा, है ना magic वाली बात, यही regression कहती है, तो एक base condition आपको पता होने चाहिए, हाँ जी, रुकना कम है, अभी मै जाओंगा मैं आपको थड़ा और clear होगा ठीक है तो 0 आपको पता था 1 होता है उसके इसाब से हम बहुत कुछ बड़े-बड़े नमबर्स की फेक्टोरिल निकालने की कोशिश कर सकते हैं ठीक है तब देखो जैसे मैं कैसे बोलूगा 0 वन होता है न तो अब मैं आपसे 0 से बोलोगे जी 4 into 3 factorial and so on बासन में आई तो इस तरीके से recursion चलता है तो एक बार अगर आपको छोटे का पता है तो उसी छोटे से हम बड़े-बड़े एक छोटी problem का solution अगर आपको पता है तो बड़ी problem का solution मैं उसे छोटी से निकालने की कोशिश करूँगा तो छोटी problem का solution पत मुझे बतला किया अच्छा जी 2 into 1 factorial होता है 3 factorial मुझे बतला किया 3 into 2 factorial होता है and so on बासन में आ रही है अभी तो और मोल्ड करूँगा इसी को तो में बात क्या होता है इसको हम लोग बोलते है जी termination condition तेक है termination condition तेकनिकल वर्ड मैं उस कर रहा हूं धिरे-धिरे और clarity लाँग फिर आगे-आगे हम जो भी बड़ा number का factorial निकालना होगा घुमा फिरा करके आपको यहां तक पहुंचना है ठीक है हर एक number का factorial जो भी number आप जिस भी number का factorial निकालना चाहते हो उसको घुमा फिरा करके यहां तक आपको लाना है termination condition तक लाना है जैसे suppose करो ठीक है अब फोड़ यह होता है तो अगर मुझे अच्छाओ निकालने के लिए भागूँगा मैं तो निकालना से आंसर निकलाएगा थे वन नन फेक्तरा लेकिन तो निकलाएगा तो फिर मिरें को पता लगेगा जो की बेस कंडिशन के आते जीरो फेक्तरिल बन होता है तो लो झी वन इंटु एक और निकाल देता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, एक और निकाल देता हूं, मेरेको 5 factorial निकालना तो महां कि भूलोंगा, मैरेको 5 factorial तो नहीं आता, लेकिन इतना पता है, 5 in to 4 factorial. फिर आप बोलोगे 4 factorial क्या होता है फिर आप बोलोगे 4 factorial तो नहीं पता लेकिन मेरेको इतना पता है 4 into 3 factorial होता है 3 factorial क्या होता है 3 into 2 factorial 2 factorial क्या होता है 2 into 1 factorial और 1 factorial क्या होता है 1 into 0 factorial फिर आप बोलोगे अच्छा जी मेरेको 0 factorial पता है 1 होता है तो 1 x 1 that is 1, फिर 2 x 1 that is 2, यह 2 उपर चड़ा ना, तो 3 x 2 that is 6, यह 6 उपर चड़ा, तो 6 x 4 that is 24 उपर चड़ा, ठीक है जी, और फिर यह 24 x 5 that is 120, तो यहां से मेरे पास 120 आंसर निकलाया, देख रहे हो, किसी भी नंबर का आप मेरे को फेक्टोरिल कहा रहा हो ना, मैं घुमा उसको वाइपास उसी base case पे ले आता हूँ, base condition या termination condition पे ले आता हूँ, that is 0 factor, यह 3 factor यह आपने पूछा थे, तो मैं उसको घुमा फिरा करके कहां पे लेके आ गया जी, 0 factor पे लेके आ गया, and so on, तो हार एक नंबर के लिए मैं यह कहानी का नंबर, तो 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 मैं रिकर्ट using smaller problem is called recursion, बड़ी problem को, छोटी problems को use करके solve करने को recursion कहते हैं, यही चीज़ देखो, मैंने भी आपको दिखाई है, छोटी problem का solution पता था, मतलब छोटे number का factorial मुझे पता था, अब मैं बड़े number का factorial, इसी छोटे number की help से निकालना सीख चुका हूँ, आई बात समन में, और कितने ध्यान से लिखा है, वी नो, यह देखो, वी नो, solution of smaller problem, smaller problem का solution मुझे पता है, मतलब 0 factorial 1 होता है, यह मुझे पता है, and we use this solution to solve the bigger problem, और directly-indirectly, bigger problem को, छोटा-छोटा करते-करते, मैं इस termination condition पे लेके आ जाता हूँ, यह देखो, इसी termination condition पे हार एक number को, जिस भी number का factorial न फिर वापस सारा back substitute करके answer निकाल के लिए आपता हूँ, थोड़ा-थोड़ा समझ में आया, हमने क्या किया कुछ, little bit, little-little के लिए रहा, थोड़ा-थोड़ा, बिल्कुल बस इतना ही चाहिए मेरे को, बस तोड़ा-थोड़ा समझ लो, ज्यादा इतना, अभी हमारे को कि हम काम क्या कर रहे है, थीक है, थोड़ा-थोड़ा आइडिया लग गया ना, अब देखो, कुछ-कुछ समझ में आ गया, five factorial कैसे निकाल रहा हूँ, three factorial कैसे निकाल रहा हूँ, अब देखो, अब मैं question पूछता हूँ, पहला question, where is recursion, बताओ भई, यहाँ पर recursion आपको कहा factorial निकाले, तो fact function ले देते हैं, तो मैं बोलूँगा, fact of five, fact of five, क्या करेगा, मैं बोलूँगा, fact of five, तो मुझे नहीं पता है क्या होता है, मैं बोलूँगा, five into fact of four, ठीक है, फिर मैं बोलूँगा, fact of four क्या होता है, जी, आप बोलोगे, कि sir, मुझे fact of four भी नहीं पता, मैं क बोलोगे 3 into fact of 2, पेरा बोलोगे fact of 2 क्या होता है जी, 2 into fact of 1, और fact of 1 क्या होता है जी, 1 into fact of 0, fact of 0 मुझे पता होगा, fact of 0 जो कि हमारी base condition थी, that was 1, तो 1 into 1, that is 1, ठीक है, तो 1 यहाँ पे return होगा, back substitute करेंगे हम, ठीक है, फिर 2 into 1, that is 2, 2 इधर copy होगा, फिर 3 into 2, that is 6, 6 इधर copy होगा, 6 into 4, that is 24, इधर होगा, और 24 into 5, that is 120, 120 इधर return होगा, पड़ा समया है, देखो, self calling function में कहानी कैसे होई, यह देखो भई, fact of 5 ने किसको call कर दिय fact of 5 की definition में लिखूँगा, मैंने पूरा program ने लिखा, मैं जिर्फ आपको concept समझा रहा हूँ, कि recursion कहा नज़रा रही थी, यह जो आपने बना करके खड़ा कर दिया था, यह तो numerical था, mathematics वाली बात थी, तो recursion कहा नज़रा रही है, वो programming की बाशा में self calling function लिकानी कहा है, तो व fact of 3 ने fact of 2 को call किया होगा, fact of 2 ने fact of 1 को, fact of 1 ने fact of 0 को, जैसे fact of 0 call होगा, उसने return कर दिया होगा, and so on, फिर वापस back substitute करते करते है, 120 answer ने खाना होगा, थोड़ थोड़ और clear हुआ, तो recursion कहा है, I think वह आपको समझ में आगा होगा, where exactly is the recursion here, तो यहाँ पर यह तो numerical नज़र तो recursion यही चल रही है, तो fact of 5 की definition में आपने fact of 4 को call किया होगा, तो थोड़ थोड़ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यह देखो, और मैं जिनका राता हो मैं आपको, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ अलग color loop, थोड़ा और अच्छा लगेगा आपको, यह तो अब वही बात है, थीक है, अभी ज्यादा नहीं में बोलता, थोड़ा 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 आपको और समन में आ गया होगा कि हम इस तरीके से call कर रहे होंगे, चिजों को, लिटल बिट आइडिया क्लियर, चलो, अब मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ने के कोशिश करता ह तो वेर इस रिकर्शन, यह आपको क्लियर हो गया question, next is, till when you do recursive calls, recursive calls कब तक करते रहोंगे, जब तक आप termination condition तक न पहुंच जाओ, तो यह रही हमारी termination condition fact of 0, तो जैसे हमारी termination condition reach हो जाएगी, हम recursive calls करना बद कर भीएगे, कि देखो, अब नियुकार से दिलता रहता है, fact of 0 के लिए फिर मैं बोलता कि 0 into fact of minus 1, एक के कम हो रहा है, फिर वह बाता है, fact of minus 1 तो होता नहीं, minus 1 का factorial सब define नहीं होता है, तो फिर वह बाता है, वो फिर पक्वास हो जाएगा, तो ऐसे तो infinite loop में पच्दा हो गए, तो इसलिए infinite loop में ना पच्दा हो, इसलिए आपको termination condition देनी पड़ती है, बात सब्समें आ रही है, मैं एक बार और बोल देता है, fact of 0 के लिए अगर आप नहीं देते, तो आप ऐसे फिर शुरू कर देते, fact of 0 के लिए आप क्या बोलते, 0 into fact of minus 1, 0 into fact of minus 1, फिर आप शुरू हो जाते, fact of minus 1 क्या होगा, minus 1 into fact of minus 2 and so on, इस सारा होता है, वहीं से value put करके, back substitute करके, ऊपर तक पहुंचते चले जा रहे है, बात सम्झा रही है, ठीक है, तो यह सब नहीं करना भी, थीक है, प्लीज ध्यान रखने, इस अब तो मैंने simply समझाने के लिए बोला है, यह सब नहीं करना, तो इसलिए हम क्या कहते है, कब stop करना है, जब हमारी termination condition reached हो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो till when you do recursive call, till termination condition is reached, ठीक है, till termination condition is reached, देख देता हूं, वैंसे लिखने के जूरत नहीं आप समझ चुके हो, बड़ स्चिल मैं लिख रहा हूं, till termination condition is reached, termination condition is reached, जैसी termination condition is reached होएगी, हम रूख जाएंगे, ठीक है आगे देखो भई, order of calling, किस order में आपने functions को call किया है, जब एक बार यह समझाना, अराम से देख के मर को समझाओ, 5 ने 4 को call करा, 4 ने 3 को, 3 ने 2 को, 2 ने 1 को, 1 को 0 को call किया, 1 ने 0 को call किया, 0 का हमारे को पता था, फिर हमने ऐसे back searching किया था, तो order of calling कैसे है, तो मैं यह लिखत आँ, आपने क्या किया है, अलग pen से लिखो, अच्छा लगेगा आपको, हाँ जी, तो सबसे पहले fact of 5 आपने call किया होगा, main function से, fact of 5 ने आगे किसको call करा, fact of 4 को, fact of 4 ने आगे किसको call करा, fact of 3 को, फिर fact of 3 ने आगे किसको call करा, fact of 2 को, और उसके बाद फिर fact of 1 को, और फिर आपने कॉल किया जी fact of 0 को, fact of 0 आपको पता था end song, ठीक है, तो आपको समना है किस तरीके से आपने functions को call किया, तो order of calling ऐसे है, 5 ने 4 को, 4 ने 3 को, 3 ने 2 को, 2 ने 1 को, 1 ने 0 को, किस तरह से हमारा order आया calling का, completion order कैसे है, function जो आपने call किये, उनकी execution completion कैसे हुई है, आप बोलोगे कि 0, fact of 0 तो अलड़ी completed रही है, क्यों completed है, क्योंकि उसकी value हमारा को पता है, 1 होती है, तो हम 1 return कर वा लेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले ये function, you can say, complete हुआ है, उसके बाद फिर fact of 1 complete हुआ, फिर fact of 2, फिर fact of 3, फिर fact of 4, फिर fact of 5, ना है के नहीँ आया, fact of 0 सबसे पहले complete हुआ, उसने 1 return करा, तो पिर यहां पर आपने लिखा होगा, 1 इंटू fact of 1, right, तो फिर वही बात है यहाँ पर यहां पर आपने बोला ओगा यहाँ पर फैक फैक ट咪 ट ने आपको वैल्य दिटं कर वाए 1 जो वाइ 1 तो फैक्ट अ हमार पास बिन आया और यहां पर आपने क्या लिखा मुझा वहrobeosition अख अपने उपर रिटर्ण करवाया ठीक है जी तो रिटर्न हुआ तो फिर यहां पर आपने क्या बोला होगा थ्री इंटु तो था ना यह अभी आप देखो में आपको पीछे दिखाया है तो फिर यह उपर रिटन करेगा और यहां पर हमारे पास क्या था जी 5 था है ना तो 5 5 यहां पर यह फाइनली 5 कितना होगा 1 20 को यहां पर मेन पक्यान की ओग वहां पर हो एक्सेशन कमप्लीशन कंप्लीशन हो है आ ऐसे चला है जो completion order है वो ऐसे चला है तेक्ट है मैं लिख दूँ नीचे आगे लिख देता order of completion कैसे राये बैए fact of सबसे पहले fact of zero complete हुआ फिर उसके बाद fact of one complete हुआ है फिर fact of two हुआ है फिर fact of three हुआ है फिर fact of four हुआ है और finally फिर fact of five complete हुआ है उनकी execution कैसे complete हुई यह मैंने आपको दिखा दिया अब एक बात मुझे यह समझाओ call कि sequence में हुए थे five four three two one zero इस तरीके से call हुए थे और complete कैसे हुए है बिलकुल उल्टे चीक है तो यह देखो this order resembles which data structure behavior यह जड़ा मैंने को समझाओ किस तरीके यह जो order हमने देखा हुए calling sequence तो थी जी five four three two one zero और completion कैसे था भी जिरो one two three four five तो किस data हजर का behavior है यह सबसे आखरी में आया वह सबसे पहले complete हुआ है सबसे आखरी में आया मतलब सबसे आखरी में call हुआ कौन सा fact of zero और complete सबसे पहले कौन हुआ fact of zero ही हुआ है तो इसका मतलब क्या हुआ भाई यह behavior कैसा है भी last in first out वाला है that is nothing but stack तो इसका मतलब stack data structure हम लोग recursion में use करेंगे this is very very important point बहुत basic point है सबको पता होगा लेकिन आज आज आपको reason समझ में आया होगा कि stack ही हम लोग क्यों use करते हैं तो देखो भाई आम सिर्थ समझ में आया होगा सबसे पहले आपने किसको call किया था सबसे पहले call हुआ था जी fact of five फिर fact of five ने आगे किसको call किया fact of four को फिर आगे किया call हुआ जी fact of three फिर आगे कि call हुआ fact of two फिर आगे कि call हुआ fact of one फिर आगे कि call हुआ fact of zero पटएव जीरो की वैल्यू आपको पता लग गई तो फिर यह खतम हुआ फिर ये फिर ये फिर ये फिर ये तो ये कैसा हुआ वह सबसे पहले थे हुआ था अब सबसे आखरी में वो complete हुआ है, तो again आप समझ पा रहे होगे, first in last out, ऐसे भी बोल सकते हो, first in last out, या last in first out, जो मर्जी बोल जो है, और ये behavior कैसे है, जी stack का है, तो इसलिए हम लोग stack data searcher use करेंगे, किस में recursion है, I think clear हो रहा होगा, सब लोगो को मैं क्या करने को सुषिश कर दिया, तो ये देखो, मैं आगे लिकूँगा, function call means push into the stack, and function completion, जब वो complete होगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, function pop होगा stack में से, इसको हमने उड़ा दिया, factor of 0 उड़ा दिया, factor of 1 को complete करा, उसको भी उड़ा दिया, factor of 2 को complete कर, उसको भी उड़ा दिया, factor of 3 को complete कर, उसको भी क्लियर होगा, थोड़ा-थोड़ा, थोड़ा-थोड़ा समझते जाओ, अभी और दीर-दीर picture clear होगी, अभी तो मैं सिर्फ उपर-उपर से समझा रहा हूँ आपको, picture तो अभी सब बाकी है, अभी तो दीर-दीर हम देख रहे हो, बिल्कुल step by step, एक दम आराम से, पहले इत तो अगर आपका दिमाग यहां तक चल रहा है, तो मैं आपना दिमाग बिल्कुल यही तक लेकर आता हूँ, फिर आप वहर सोचोगे, साथ-साथ में आपके सोच रहा हूँ, यही तो मज़ा है न, बेपढ़ने का, बिल्कुल आपको अच्छी क्यों लगती है, क्यों कि एक कि दम क्रिस्टल के यहीं करता हूँ, थेक है, समझ में आ रहा हूँ अगर लगाओ लगाओ लगाओ, ना लगाँ तो क्या होगाओ, देखो, सिंपल सी बात है, अगर आपने इस टेक यूज नहीं किया, तो यह जो फंच्छन को वाल्यू जाएंगी वह कहां जाएंगी, वह तो सारी उठ जाएंगे हवा में, बस समझ लेखो, fact of देखो, fact of 5, 4, 3, 2, 1, 0, आपने ऐसे call के ऊग था, तो stack के अंदर रखा हुआ था, अगर आपने ये सब function calls की values को stack के अंदर नहीं रखा, डिरेकल इंडरेकल आपने store करके नहीं रखा, तो सारी उड़ जाएंगे हवा में, तो सारा data loss हो जाएगा, तो data loss ना हो, इसलिए हम लोगों ने सारा कुछ stack के अंदर store करके रखा है, ताकि कोई problem face ना करनी पड़े, ओर detail अभी थोड़ी दिर में आ जाएगी, अभी के लिए समझ लो, अगर आपने stack यूज ना किया, तो जो function call से value जा रही है, and some, उस सारा कुछ हमारा नुकसान हो जाएगा, कुछ भी याद नहीं रख पाएंगे कि कहां से value आई थी, कहां जा रही है, and some, तो stack एक किसम से हमारे पास memory है, इस memory में हम लोगों ने store करके रखाव है, कहां से क्या value आ रही है, तो थोड़ा-थोड़ा आपको समझ आ रहा होगा, अभी और आएगा समझ में, जब पूरा proper program कड़ाओंगा, तो आपको और समझ नहीं आएगा, थीक है, तो main बात क्या है तो what if we do not use stack, तो information loss, बस simply आप लिख सकते हैं, information loss हो देगे, जो भी आपके पास numbers सारे थे, उखान जाएंगे, सारे सारे उड़ जाएंगे, हवा में, ठीक है, उड़े ना, उनको हम आराम से store करके रखें, तो इसलिए हम लोगों ने stack use किया है, अगर आप stack use ना करते तो बात बनेगे नहीं, information loss हो देगे, थोड़ा थोड़ा आइडिया हुआ, अब आएगी में बात है, तो आप देखो, राइट है प्रोग्राम, अब प्रॉपर प्रोग्राम में आपको बना करके दिखाओ, बहुत बेसिक बेसिक बाते हैं, मैंने बहुत सारी कर ली, अब एक आपको बना करके दिखाओ, बिलकुल सिंपल स्टाइल से, सबसे पहले अपना वही बात है, अपना शुरू करते हैं, और यहां पे फिर हम लोग क्या रिफाइन करेंगे, एक इंटीजर, रिफाइन कर लेते हैं, प्रिंट एफ, एंटर दे वैल्यू उफ एन, स्कैन एफ, है न, वो एन की वैल्यू आप कीवर्ड से इंपुट करवा लोगे, जिसका भी फैक्टोरिल निकालना है, और उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, एक और विरीबल लिते हैं, से एफ, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे एफ is equal to fact of n, इस तरीके से function को call करेंगे, तो directly and directly मैं value return करवा हुआ, ठीक है, तो fact of n आपने लिखा, उसके बाद फिर आप यहां क्या लिख दोगे, printf, percentage d, f, इस f की value, print करा लेना, ठीक है, जी, बस यह program हमारा complete, अब हम fact n को, बिल्कुल वोई है, जैसे आप normal एक factorial का program बना करके दिखाया, main में तो कोई change होना नहीं है, बस इस function की definition में recursion कुछ आएंगे, बाकि general सब कुछ होई चलेगा, आप देख लोग वही चीज है, तो यह fact आप नीचे बना रहे हो, या you can say, मैं तो यहां parallelly भी बना सकता हूं, बट स्वड़ सा नीचे बनाऊंगा ताकि आप आप को समया, इसलिए, क्योंकि पैरलली बनाने का कोई logic नहीं है, बना दूगा तो आप, मतलब, you can say, जो भी ID आप उसकर रहे होगा, integrated development environment, उसमें आप कैसे दिखाऊंगे, तो पैरलली तो नहीं बनेगी बात, तो नीचे मैं दिखाऊंगा, फोड़ा सा conceptually clear रखने के लिए चीजों को, ठीक है जी, तो अब वही बात है, main function में आपने इस fact को call कर दिया है, और वही बात जैसे मैं आपको message समयाता था, prototyping करनी पड़ेगी, क्योंकि आप call पहले कर रहे हो, define बात में कर रहे हो, तो prototyping बिल्कुल वैसे ही, जैसे आप normally करते हो, तो fact, f integer है, तो factorial of n, जो आपने compiler को information दे दी, कि fact नाम का function है, जिसको मैं पहले ही use कर रहा हूँ, और बाद में उसको define कर रहा हूँ, और उसके अंदर एक integer argument है, और उसके return type int है, बस, यह चीज़ बात है, prototyping होगी, same to same prototyping, कोई नही concept नहीं है, यहां तक, अभी तक मैंने कुछ नहीं आपको समझाया अब जब मैं प्रोग्राम बनाओंगा, यहां आपको समझ में आने चीज़ यह बात है, तो अब मैं क्या बोलूँगा, वही आपनी normal, यह जैसे int, fact, int, n, तो यह जो आपने fact of n यह लिखा है, यह actual argument है, और यह formal argument है, यह मत बोल देना, n और n same हो गया, इससे कोई फरत नहीं इसके अलग memory बनेगे और इसके अलग memory बनेगे, इसमें confuse मत होना, बेसिक सा point है, तो मैं बस इतना कहना जाता हूँ, यह जो n है, यह main का n है, और यह जो fact function जब आप call कर तो इसका n अपना अलग होगा, तो दोनों अलग-अलग n है, उसमें को tradition वाली बात नहीं है, तो आप स effect intent, उसके बाद फिर अंदर आ करके देखो, अब आपको करना कैसे, सोचना कैसे, the main thing is, कि जो अभी आपने recursion पड़ा है, उसको मैं implementation कैसे दूगा, देखो, simple बात इतनी आद रखनी है, जो भी आप, you can say, program बनाऊगे recursion की help से, उसमें सिर्फ दो ही चीजे होगी, एक तो आने की बजाए, मैंने एक चीज आगे लिखी है, तो वो मैं आपको दिखा देखा, तो देखो, यह रिखो, कैसे करना है, how to think of a recursive program, सोचना कैसे है, देखो, simple बात, मैंने भी आपको समझा है, recursion exactly क्या है, recursion है, doing same thing again and again, एक ही काम को बार-बार करो, वही recursion होगा है, तो try to think that what should be done again and again, कि मेरी problem solve हो जाए, देखो, मैंने आगे यह लिखा है, so try to think that what should be done again and again, in order to solve the problem, एक है, and सबसे में बात, when to stop, रुकना कब है, यह आपको पता होना चाहिए, पासर में आई, तो recursion क्या होता है, एक ही काम को बार-बार करते रहो, तो क्या काम मैं बार-बार करूं कि मेरी problem solve हो जाए, इस तरीके से सोचना है आपको, अच्छा, और यह तरी समझ में आगी, क्या काम को बार-बार कि मेरी problem solve हो जाए, रुकना कब है, यह भी तो पता होना चाहिए, बार-बार करते रहो तो infinite loop प्या पस जाओगे, वह काम नहीं करना है, तो रुकना कब है, य बार-बार काम सेम कब तक करते रहना है, और termination condition कब रुकना है, दो टुकडे होंगे हमेशा हर एक recursive program के, अब एक बात यह भी ध्यानक नहीं है, पहला टुकडा कौनसा होगा, termination condition, देखो, इसलिए मैंने फर्स्ट यह लिखा है, और दूसरा होगा, जी recursive call, तो roughly मैं यह कह सकता हूँ, stop, continue, stop, continue, दो ही चीज़े होती है, हमारे पास recursive program के अंदर, पहला part होता है, stop, दूसरा होता है, continue, देखो, मैंने लिखा भी है, roughly we can say, every recursive program has two parts, that is stop and continue, कब stop करना है, कब continue करना है, बस यह चीज़ हमारे को समझाने है, और यह बात ध्यान रखनी है, पहला part हमेश को start किया, आपके दिमाग में पहला question आना चाहिए, रूक जाओं किया, यह continue करो, रूकूं यह continue करो, पहले रूकने वाली बात आना चाहिए, ताकि हम रूक सके, अगर आपने पहला ही part continue डाल दिया, तो फिर वह बात है, आपने जैसी program start के, जैसी function पे control आया, continue, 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 वो करत किया, कि हम रुख सकते हैं, क्या, if yes, then stop immediately, but if continue, continue is the first part, then every recursive program will behave like a infinite loop theoretically, यह theoretically क्यों कर रहा है, वो थोड़े दिर में बता हूँगा, अभी roughly आपको समझा रहा है, वो ऐसे लगे कि infinite loop में हम फच चुके, बास समझा रही है, हलका फुलका clear हुआ, यह जब मैं प्रोग्रम कर द यहां पर मैं क्या करनी को सुच कर रहा हूँ, तो बस इतना ध्यानक नहीं आपको, पहला part होगा, stop, और दूसरा part होगा, continue, तो कि अगर आपने पहले continue डाल दो तो आप एक loop में फसने की फस्जा होगे, जो की दिक्कत होगे, तो सबसे पहले चीज बोलना चाहिए, क्या मैं रुख सकता हूँ, रुख सकता हूँ, तो immediately रुख जाओ, नहीं रुख सकते हैं, तो फिर continue करो, थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा समझ में आया होगा, और कुछ नहीं, अब मैं लिखता हूँ, तो अब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो मतलब पहली चीज क्या होने तो दो ही पार्ट होते हैं, termination condition, recursive call, इतना असान होगा, कुछ भी नहीं है, जो इतना students परशान होते हैं, कुछ नहीं है, सिर्फ दो line के code होते हैं, सिर्फ पहली line होती है, termination condition, दूसरी होती है, recursive call, बस, और कुछ नहीं करना, the only thing is, recursive call कैसे होनी है, उसमें बस confusion आता है, वो मैं भी आपको धिर्विरे क्लियर करता जाओ, जैसे हम लोग dive in deep करते जाएंगे, तो पहली चीज के अभी termination condition, तो चुप चाप से, अब मेरे को coding में लिखवाओ, आप मेरे को, चुप चाप से, यहां पर मेरे को लिखवाओ, in fact, intent, कब रुखना है, तो रुखना का बह अच्छा जी, और अगर आप नहीं रुखना जाता है, n is equal to 0 नहीं है, तो पिछे आप देखकर क्या हो, मैंने क्या समझाए था आपको, यह देखकर आप पिछे आदाम से, यह देखो, fact of 5 ने किसको पॉल किया था, 5 into fact of 4, मतलब, fact of n, generalize करूंगा, तो fact of n क्या करेगा, n multiplied by fact of n minus 1, एक कम, तो फिलिए वही बात, fact of 4 क्या हो जी, 4 into fact of 3, fact of 3 क्या हो, 3 into fact of 2, तो fact of n क्या होगा, n into fact of n minus 1, so simple, बस यह लिखना है आपको, काम खाता है मैं हमारा, तो आप देखो, मैं क्या लिखूंगा, if n is equal to 0, return 1, else, else में क्या करना है जी, else return, n star fact of n minus 1, that's, बस हो गए, बस यह है, क्या factorial, आप generally, आप बना होगे, तो loop चला होगे, variable initialize करा होगे, 4 i is equal to 1 to n, i plus plus, f is equal to f star, जो भी कुछ को समय लिखा करते हैं, मैं को code याद नहीं है, please मैं रटके नहीं बैठता हो, तो आप मेरा loops का वीडियो देखना है, जब control searches में आपको पढ़ यही से हमारा काम complete होगा, तो अब मैं आपको समझाता हूँ, exactly ही काम कैसे हो रहा है, तो आप देखो भई, आपने क्या किया, यह वाइड मीन वाला तो मेरे को explain करने के जूरत नहीं है, यह तो बिल्कुत same to same, सारा कुछ copy paste है, जैसे हम normal function call करते हैं, सब कुछ वही का वही है यहां पर भी वही चीज है, यहां पर क्या आएगा जी, यहां तक signature यह एकदम same to same चल रहे है, बस जो आप define कर रहे हो, यहां पर थोड़ा सा difference आया है, यह I think आपको सम्झा रहा होगा, तो आप देखो, अब मैं आप उसको चला करके दिखाता हूँ, जैसे आपने main से call करा, यह fact of 5, है न, n की value आपने जो keyboard से डाली, यह देखो, यहां पर आपने जो keyboard से n की value डाली, वो 5 डाली, तो फिर यह क्या हुआ जी, function call क्या हुआ, fact of 5, यह 5 फोड़ा सा बड़ा नंबर हो जाएगा, छोटा ले लिता हो, फोड़ा सा आपको बहुत अच्छा लगएगा समझ यहां पर control आएगा, तो क्या होगा जी, एक variable define होगा, n, और n की value क्या हो जाएगे, 3 हो जाएगी, और आप बोलोगे, 3 is equal to 0 है, तो वही बात नहीं है, stopping वाली बात तो नहीं है, तो आप क्या बोलोगे, return क्या गरोगे, 3 into fact of 2, तो फिर वही बात है, fact of 2, सब कुछ छोड़ यहां पर 2 मिनिट के लिए, यह पार्ट में उड़ा जेता हो, इसको छब को छोड़ दो, इतनी बात कोड़ो, यह fact and minus 1, यह क्या है, तो इसी function की definition, मैंने सी function को call कर रखा है, यही तो exactly recursion आपको समझा ही थी, तो बस इसी तरह से चलता रहेगा, तो मैं आपको चला करके तो थोड़ा और मज आएगा, देखो भई, तो सबसे पहले आपने क्या किया, यहां से 3 हुआ था, तो आपने क्या करा, यहां पर मैं इधर दिखाता हूँ आपको, ठीक है, लिखता जाओंगा मैं, दो-चार चीजे मैं आपको लिखनी पड़ेंगी, बट उससे concept थोड़ स was called, return control where the function was called, यह बात ध्यान रखना, जहां पर भी function call हुआ था, वहां पर control return कर दिता है, यह basic में निग होता है, return का, इतनी बात अगर आपको सम्झा रही है, आप देखना आप एक जटिके में पकड़ोगे जीजुटू, ठीक है, मैं आपको दुबारा से सारा coding करके दिख है, मैं हटा रहा हूं से, अब देखो, अब मैं क्या करूँगा, मैं इसी definition को copy कर लेता हूँ, और दो मिनट लगेंगे, मैं एक बार यहाँ पर copy करके रहा हूँ, तो काम थोड़ा से हमारे लिए असान हो जाएगा, समझने में हमारे को बहुत असान ही हो जाएगी, ठीक है, तो अब देखो भी, आप देखो कैसे चले करिए, बैस तो pen tab है मैं copy करके, इतना बड़ा नमबर क चोटा एक नमबर ले लिए, उससे आपको सुनवा जाएगा, ठीक है जी, तो fact of three आपने call किया, तो यहाँ पर यह देखो भी, यह क्या बन जाएगा, तो यहाँ पर यह क्या है, यह क्या है भी, यहाँ पर यहाँ पर three होगी ना, तो मैं roughly यहाँ पर three लिख देता हूँ, ठ क्या बोलोगे, क्या three is equal to zero है, नहीं है, अब आप क्या call करोगे, यह end की बज़े हम यहाँ लिख देंगे, यह three into fact of two, ऐसे आपने call किया, तो फिर वह बात है, यह fact of two, यह नहीं function call हुई ना, तो function, फिर वह बात है, function definition पर control जाएगा, no doubt control यहाँ पर वापस आएगा, पर मैं multiple copies बना के रख लिए, ताकि आप चीज़ों को समझ सको, ठीक है, हाँ जी, तो fact of two call हुआ, तो control यह देखो, यहाँ अब मैं क्या बोलूँगा, मैं इस इसको यहाँ से हटाओंगा, ठीक है, हाँ जी, और यहाँ पर क्या बोलूँगा, यह two, two बन चुका है, अब आप बोलो फिर one, फिर यह देखो, यह control ला करके इधर रखेगा, यहाँ पर हम बोलेंगे, यह बन चुका है, यह बन चुका है, one, fact of one था, one आ गया, one is equal to zero, return one नहीं होगा, तो यह क्या करेगा, return one into fact of zero, यह बन चाहिए, fact of zero, ठीक है जी, तो अब वही बात है, fact of zero, तो यहाँ पर control ट्रांसफर हुआ, और यहाँ control ट्रांसफर होकर के यह क्या बनेगा, जी, यह बन जाएगा, तो यह हो गया जी, zero, ठीक है जी, यह चीज हो गई, zero, ठीक है जी, अब आप बोलोगे, zero is equal to zero, return one, अब ध्यान रखना नहीं, यह one कहां return होगा, जहाँ पर function call किया गया था, यहाँ पर function call किया गया था, तो यहाँ पर यह one return होगा, तो अब यह देखो, अब यह क्या बन चुक है जी, one multiplied by one, that is one only, तो यह one कहां return होगा, जहाँ पर function call किया गया था, function call किया गया था, तो यह one into one यहाँ पर आए था, ठीक है जी, अच्छा जी, उसके बाद फिर आप देखो, अब यह two into one, यह क्या बन गया जी, two बन गया, तो यहाँ पर value return करो, तो यहाँ return करो, अच्छा जी, अब आप क्या बनोगे, three into two, that is six, तो six कहां return होगा, जहाँ पर यह वाला function call किया गया था, कहां कॉल किया गया थे यहां पर यहां रिटर्न होगा जी यह जो होगा यह 3 इंटू 2 that is 6 यह 6 रिटर्न हो जाएगा यहां पर और एफ के अंदर बहुत में लिक्या जाएगे 6 और जब आप प्रिंट एफ कराओगा तो आंसर 6 प्रेंट हो जाएगा तो रिटर्न स्टेट्मेंट हमेशा कहा रिटर्न करती है जहां पर फंक्शन कॉल किया गया होगा यह देखो मैंने छोटा कर दिया है आप राम से सारा कुछ नोट डाउन कर सकते हैं जैसे मैंने आपको चला करके यह पूरा पूरा फस्ट फ्लास इतना खोल के कोई नी समझाएगा अब यह एक्जक्ट इंप्लिमेंट कैसे हुआ है यह एक्जक्ट इंप्लिमेंट वर स्टैक की हेल्प से तो मैं आपको स्टैक बना करके दिखाता हूँ अब देखना आपको कितना ब्यूटिफुल और कितना अच्छा अब देखो यहां से जैसे आपने यह देखो तो एक बात आपको याद रखनी है मैं आपको यहां पर समझा देता हूँ जैसे ही आप फंक्शन कॉल करते हो ना उसका एक अक्टिवेशन रिकॉर्ड बन जाता है स्टैक के अंदर तो यह मैं नोट करके पॉइंट लिखता इंदर क्या है लोट किशन फंक्शन कॉर्ड इस संपशेशन फंक्शन कॉल कि त्टिवेशन रिकॉर्ड एक्टिवेशन रिकॉर्ड हक्टिवेशन एक्टिवेशन King होता है एंड साथ मैं आं तो समझाऊँ अभी ज़्यादा हम लोग नहीं कु सेंगे थोड़े दशीज आप देखो आप देखो इसको एक बार नोट डाउन कर लो हां जी तो सबसे पहले तो भी देखो में के लिए के अक्टिवेशन रिकॉर्ड बनेगा और नेक्स लेन का ड्रेस है ना जहां पे कंट्रोल वापस आएगा और सॉन वह भी सार अक्टिवेशन रिकॉर्ड बन चारेगा अब में ने आगे फंक्शन का फैक्ट ओफ 3 कॉल किया था तो लो जी फटा फट से मैं एक फैक्टोरियल के लिए एक यू कैन से एक्टिवेशन रिकॉर्ड बनाऊंगा फैक्ट ओफ एन में लिखूंगा उसमें न की वेल्यू 3 जैसी आपने यह लिखो पट ओं यहां से 3 पास किया था यहां पे इंट यहां पर इंट न आ अपना लिखा था था ना तो यहां पे एक वरीबल की वेल्यू क्या हो जाएगी जी 3 और नाम के जी उसका था लिए तर यहां पर यह लिए तो यहां पर मैं लिखके रख लेता हूं 3 into fact of 2 यह आपने कॉल कर दिया यहां पर यह किसके अक्टिवेशन रिकॉर्ड है जी तो इसने क्या पॉल कर रहा है fact of 2 जैसे fact of 2 कॉल होगा एक नए activation record बनेगा किसके लिए तो यहां पर मैं क्या बहुँगा फिर बात एक एक नए विरेबल रहा होगा लोकल विरेबल उसके अंदर दो आया होगा तो समझ पा रहे हो यह जो आपने एक बार लिखा था ना affect intent यह देखो मैं आपको लिख करके दिखाता हूं यहा पे आपने हो आपको लग रहा होगा कि कि एक विरेबल है नहीं भी जितनी बारे यह फंक्शन एक नए नए नर डिफाइन ते लागा यह धेगा तो जितनी बारे आपने फंक्शन को उतनी बारे न इन बनता है तो यह तो अब आपने यहां पर क्या लिख रखाओगा गाजी तू इन्टो फैक्ट ओफ फफ फैक्ट ओफ वन को होगी तू बैठ कि आपने वन को कॉल किया तो फिर वही बात आप यह हो जाएगा जी फैक्ट ओफ वन के लिए एक्टिवेशन रिकॉर्ड बनेगा ठीक है जी तो फ तो n के वाली 1 आ हो गई, और यहां पर हम क्या लिखेंगे, 1 into fact of 0, यही है न, n into fact of n minus 1, यही है न, n into fact of 0, फिर वह बात fact of 0 हुआ, तो fact of 0 क्या कहेगा, फिर वह बात activation record बनेगा, फंक्शन कॉल हो, तो activation record बनेगा, उसको पहुन रोकेगा, जैसे आपने function को कॉल किया, activation record return 1, return 1 का मतलब क्या हुआ, function complete हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसने सिधा return 1 डाला, तो मतलब इसका activation record बना, और बनने के बाद खतम भी हो गया, और इसने return क्या कर दिया, 1 और 1 का return होगा, जहां पर वो call हुआ था, यहां पर, तो 1 into 1, that is 2, अब यह भी हमारा fact of 1 भी अपना पूरा complete कर चुक है, अपनी execution, क्योंकि यहां पर हमारे पास 1 आ चुका है, तो फिर यह भी function complete, और फिर यहां पर आएगा control, 1 into 1, 1 था ना, तो फिर यह 1, यह 1 हमारे पास यहां transfer होगा, तो फिर हम क्या बोलेंगे, 2 into 1, that is 2, त देखो ना, हमारा function, यह return last statement, इसके बाद कुछ ना है, तो खतम होगा ना, I think आप समझ पार होगा, function हमारा execution complete हो चुक है, जब हमारा function return हो चुक है, execution complete हो चुक है, execution complete, तो यहां से क्या return होगा, इसने 2 भेजा, तो 2 यहां पर return होगा, और activation record इसका pop-off होगा, जैसे completion होगा, completion म तो 3 into 2, that is 6, तो 6 होगा, यहां से 6 भेज दिया, और main में हमारा control transfer होगा, main में जो भी आपने line number होगी, हमारा पार store होगी, तो उसको मारो को लिए main बाद क्या 6 आ गया, तो F की value 6 आ चुक है, तो print percentage करा करके, हम 6 value प्रेंट करा लिए, तो I think समझ में आगा, और सबको मैं क्य कर रहा हूँ, तो इस तरीके से देख रहा हूँ, यह तो हो गया, जी, actually जैसे यह चल रहा था, तो मतलब coding मैंने आपको बार-बार दिखा है, कि यह ऐसे call होगा, यह ऐसे call हो, यह ऐसे call हो, ends on, और यह हो गया actual stack की help से, कि हम exactly काम क्या कर रहे थे, थीरे-धीरे-धीरे हम dive in deep करते जार, कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो I think concept clear हो गया, सब लोगों को, this is all about recursion, फड़ थोड़ आपको idea लगया होगा, कैसे सोचना है, कैसे बनाना है, ends on, कुछ-कुछ idea लगया है, इतने रखूँगा, क्योंकि अभी मैं और जदा गुसूंगा, तो फिर शायद आप पावर M कैसे निकालना है, फिर अनथ नमबर और फिर निकालना है, यह सब देखेंगे, और उसके बाद फिर हम लोग output निकालना सिखेंगे, यह बड़ी important है, इसमें बहुत question आते हैं, एक्जाम में, कि output बताओ, यह recursive coding देदेंगे, आपको code बना करके देदेंगे, आपसे बना करके दिखा दिया है program, अब next lecture में आ करके, पहले मैं यह summary पड़ूँगा आपके लिए, जो मैंने points लिखेंगे, यह सब को मैं अच्छे से आपके लिए रीड करूँगा, ठीक है जी, और उसके बाद फिर हम लोग कुछ एक-दो program score बनाएंगे, ताकि थोड़ा सा आप का mind wide open up हो सके, आपको समझ मैं कि सोचना कैसे है recursion की भाषा में, कोई भी program है, recursion से मैं कैसे सोचूँगा, कैसे बनाऊंगा and so, वो थोड़ा और अच्छे से practice से आएगा, तो वो मैं आपको next lecture में cover करूँगा, ठीक है जी, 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